Hello everyone, welcome to English Rank channel. इसमें इतराने वाली क्या बात है? इसमें शर्माने जैसी क्या बात है? इसमें याद रखने वाली क्या बात है? और इसमें समझने वाली क्या बात है? अक्सर हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में कुछ इसी तरह के hindi सेंटेंसेस को बोलते हैं और सुनते भी हैं। इस तरह के hindi सेंटेंसेस को कैसे बोला जाए इंग्लिश में, समझते हैं सेंटेंस स्ट्रक्चर को। सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे व्हाट्स देयर से। इसके बाद आपको यूज़ करना है टू और इसके बाद सेंटेंस की मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करना है और इसके बाद आप यूज़ करेंगे अदर वर्ड्स अगर सेंटेंस में हैं तो, और लास्ट में आपको सेंटेंस को एंड करना है क्वेश्चन मार्क से। अब एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कि सेंटेंस को कैसे फ्रेम करेंगे। hindi में एग्जाम्पल है, इसमें याद रखने वाली क्या बात है। सो सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे व्हाट्स देयर से, इसके बाद यूज़ करेंगे टू, यहाँ पे याद रखना वर्ब है तो इसकी फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे remember. So now complete sentence is what's there to remember. इसमें याद रखने वाली क्या बात है या इसमें याद रखने जैसी क्या बात है। Now let's see more examples. इसमें इतराने वाली क्या बात है। What's there to flaunt. What's there to flaunt. इतराने को इंग्लिश में बोलते हैं फ्लॉन्ट। नेक्स्ट एग्जाम्पल, इसमें शर्माने जैसी क्या बात है। What's there to shy. What's there to shy. इसमें समझने वाली क्या बात है। What's there to understand. What's there to understand. Now friends, आपके लिए टू प्रैक्टिस सेंटेंसेस हैं। फर्स्ट वन, इसमें सोचने जैसी क्या बात है, एंड सेकंड वन इज इसमें दिखावा करने वाली क्या बात है। आप इन दोनों सेंटेंसेस को कैसे बोलेंगे इंग्लिश में, आप अपने आंसर्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। Keep learning and thanks for watching.